मित्रों, यदि हाथ का अंगूठा सामान्य से थोड़ा ज़्यादा लंबा है, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, ऐसे लोग बुद्धिमान, उदार और शांत व्यक्तित्व वाले होते हैं। किसी भी काम में जल्दबाजी नहीं करते, बहुत धैर्यपूर्वक शांति से काम करने वाले होते हैं। ये लोग शौकीन मिजाज के भी होते हैं, लेकिन समझदार होते हैं और माहौल देख करके काम करने वाले होते हैं। जहाँ पर गंभीर होना है वहाँ गंभीर हो जाएंगे, जहाँ पर हंसी मजाक करना है वहाँ हंसी मजाक भी करेंगे। यानी कि समझदार होते हैं और माहौल देख करके अपनी बुद्धि से अच्छा काम कर लेते हैं। ऐसे लोग मानवतावादी व्यक्तित्व वाले होते हैं और बड़े दिल वाले होते हैं, समाज में ज़रूरतमंदों की सहायता करने वाले होते हैं। यदि अंगूठा ज़्यादा लंबा हो और इंडेक्स फिंगर के दूसरे वाले पोरू तक पहुंच रहा हो तो फिर ऐसे लोग समाज के किसी न किसी बड़े पद को प्राप्त करने वाले होते हैं, जैसे जज या फिर कोई वरिष्ठ अधिकारी के पद को या फिर नेता वगैरह या मंत्री आदि के पद को प्राप्त करने वाले होते हैं। ये लोग समाज के डिसीजन लेने वाले होते हैं और समाज पर अच्छा नियंत्रण रखने वाले होते हैं। ये लोग सही निर्णय करने में, सही डिसीजन करने में माहिर होते हैं और डिसिप्लिन में रहने वाले होते हैं। इन लोगों का अपने ऊपर भी अच्छा कंट्रोल रहता है। ये लोग चरित्रवान व्यक्तित्व वाले होते हैं। काम वासना या फिर गंदे विचारों को बिल्कुल भी सोचने वाले नहीं होते हैं। विवाह वगैरह करते हैं, लेकिन जो व्यर्थ की काम वासना होती है उससे दूर रहने वाले होते हैं। ऐसे लोगों को महामानव कहा जा सकता है, क्योंकि ये लोग महामानव जैसे बहुत सारे काम भी करते हैं। ये लोग दूसरों के विषय में बुरा नहीं सोचते हैं और जब बुरा सोचते ही नहीं हैं तो फिर बुरा करने का तो सवाल ही नहीं उठता। ये लोग जियो और जीने दो के सिद्धांत को मानने वाले होते हैं। ना ही दूसरों से ईर्ष्या करते हैं, जलन करते हैं और ना ही दूसरों के बीच में टांग अड़ाते हैं। लेकिन हाँ, यदि कोई दूसरा व्यक्ति इनके काम के बीच में टांग अड़ाता है तो फिर इन लोगों को अच्छा नहीं लगता है। इनका मानना है कि भैया तुम अपना काम करो, हम अपना काम कर रहे हैं, ना ही तुम हमारे बीच में बोलो और ना ही हम तुम्हारे बीच में बोलेंगे। ये लोग अति स्वाभिमानी प्रवृत्ति के होते हैं। किसी भी व्यक्ति के सामने झुकना या फिर किसी भी व्यक्ति से सहायता मांगना पसंद नहीं करते हैं और अपने आत्मसम्मान को गिरा करके कोई भी काम नहीं करते।
कई बार तो ये लोग थोड़े अहंकारी स्वभाव के भी होते हैं, थोड़े घमंडी स्वभाव के भी होते हैं कि हमें किसी की सहायता की ज़रूरत नहीं है, हम किसी से सहायता नहीं लेंगे, इस तरह का थोड़ा घमंड भी करते हैं। लेकिन फिर भी ये लोग समझदार होते हैं और घमंड में आकर के, जोश में आकर के या फिर इमोशनल होकर के कोई भी निर्णय नहीं लेते। इमोशनल होकर के, घमंड में आकर के, जोश में आकर के कोई भी काम नहीं करते। बहुत सोच समझ करके अपना फ़ायदा और नुकसान देख करके ही निर्णय लेते हैं, बहुत सोच समझ करके डिसीजन लेते हैं, इसी कारण से सफल होते हैं। ये लोग पूरी तरह से बुद्धिवादी प्रवृत्ति के होते हैं, यानी कि भावुकता में आकर के कोई भी डिसीजन नहीं लेते, बहुत सोच समझ करके बुद्धि से, दिमाग से जीवन जीने वाले होते हैं। दिल से जीवन जीने वाले नहीं होते, दिमाग से जीवन जीने वाले होते हैं। कभी-कभी इमोशनल हो जाते हैं और बड़े दिल वाले उदार भी होते हैं, लेकिन यदि जीवन का कोई बड़ा डिसीजन लेना हो तो फिर इमोशनल नहीं होते, बुद्धि से, दिमाग से ही डिसीजन लेते हैं। इन लोगों की प्रबंध शक्ति भी बहुत अच्छी होती है, अपने ऊपर डिसिप्लिन भी होता है, खुद अनुशासन में रहने वाले होते हैं और इनकी ऑब्जर्वेशन पावर भी बहुत अच्छी होती है। यदि कोई चीज़, कोई विषय इनको नहीं आता है तो फिर ये लोग उस विषय को तुरंत जल्दी से पढ़ लेने वाले, जल्दी से समझ लेने वाले होते हैं। यदि कोई काम इनके सामने एक बार होता हुआ इन्होंने देख लिया तो ये लोग एक ही बार देखने से उस काम को करना सीख जाते हैं। ऐसे लोग समय के पाबंद होते हैं, कोई भी काम समय पर करने वाले होते हैं और जुबान के पक्के होते हैं, अनुशासित होते हैं। जो कुछ कह दिया वो करेंगे, इनकी बात का विश्वास किया जा सकता है। यदि हाथ में अंगूठा लंबा हो और साथ ही मस्तिष्क रेखा एकदम निर्दोष हो, यानी कि मस्तिष्क रेखा सीधी हो, लंबी हो और बीच में से कटी पिटी या फिर आड़ी तिरछी लाइनों से कट ना रही हो, साथ ही ये स्मॉल फिंगर सीधी हो और स्मॉल फिंगर का नाखून भी छोटा हो और सुंदर हो, कटा फटा ना हो, आप देखते ही समझ जाएंगे। तो फिर ऐसे लोग बहुत ज़्यादा बुद्धिमान होते हैं। फिर ऐसे लोग समाज के कोई ना कोई बड़े पद को प्राप्त करने वाले होते हैं। कई बार ऐसे लोग अच्छे निर्णायक होते हैं या फिर जज वगैरह के पद को प्राप्त करने वाले होते हैं। ऐसे लोग किसी भी बात को जल्दी से समझ जाते हैं और समझ करके दूध का दूध और पानी का पानी कर देते हैं। इन लोगों की परख शक्ति बहुत अच्छी होती है। किसी भी माहौल को या फिर किसी भी व्यक्ति को एक मिनट में परख लेते हैं। वो कहावत है ना कि उड़ती चिड़ैया के पर देख लेते हैं, तो ये लोग वैसे ही होते हैं, उड़ती चिड़िया चिड़िया के पर देख करके समझ जाते हैं कि ये कहाँ बैठने वाली है या फिर कहाँ रुकने वाली है।
ये लोग बुद्धिमान होते हैं और यदि इन्होंने एक बार कोई डिसीजन ले लिया तो फिर उस डिसीजन में संशोधन की गुंजाइश नहीं होती है। ये लोग उलझी से उलझी बात को भी जल्दी से समझ लेते हैं और उलझी से उलझी बात को भी सुलझा देते हैं। बुद्धिमान होते हैं और दूसरों को कन्विंस करने में भी बहुत माहिर होते हैं। कई बार ऐसे लोग किसी बड़ी कंपनी के मैनेजर होते हैं या फिर ऐसे लोग समाज के बड़े निर्णय लेने वाले होते हैं। कहने का मतलब है कि कहीं ना कहीं निर्णायक की भूमिका में, डिसीजन मेकर की भूमिका में होते हैं। मित्रों, आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।